एक बार समर्थ स्वामी रामदास जी भिक्षा मांगते हुए एक घर के सामने खड़े हुए और उन्होंने आवाज़ लगाई, जय जय रघुवीर समर्थ। घर से महिला बाहर आई। उसने उनकी झोली में भिक्षा डाली और कहा, महात्मा जी कोई उपदेश दीजिए। स्वामी जी बोले, आज नहीं कल दूँगा। दूसरे दिन स्वामी जी ने पुनः उस घर के सामने आवाज़ दी आवाज़ दी, जय जय रघुवीर समर्थ। उस घर की स्त्री ने उस दिन खीर बनाई थी, जिसमें बादाम पिस्ते भी डाले थे। वह खीर का कटोरा लेकर बाहर आई। स्वामी जी ने अपना कमंडल आगे कर दिया। वह स्त्री जब खीर डालने लगी तो उसने देखा कि कमंडल में गोबर और कूड़ा भरा हुआ है। उसके हाथ थिथक गए। वह बोली, महाराज, यह कमंडल तो गंदा है। स्वामी जी बोले, हाँ गंदा तो है, किंतु खीर इसमें डाल दो। स्त्री बोली, नहीं महाराज, तब तो खीर खराब हो जाएगी। दीजिए यह कमंडल, इसे मैं शुद्ध कर लाती हूँ। स्वामी जी बोले, मतलब जब यह कमंडल साफ हो जाएगा तभी खीर डालोगी ना? स्त्री ने कहा, जी महाराज। स्वामी जी बोले, मेरा भी यही उपदेश है। मन में जब तक चिंताओं का कूड़ा कचरा और बुरे संस्कारों का गोबर भरा है, तब तक उपदेश मृत का कोई उपदेशामृत का कोई भी लाभ नहीं होगा। यदि उपदेशामृत का पान करना है तो प्रथम अपने मन को शुद्ध करना चाहिए, कुसंस्कारों का त्याग करना चाहिए, तभी सच्चे सुख और आनंद की प्राप्ति होगी।